दोस्तों, 6-0- tastes कम कीमत में मिलने वाले स्माठफोन की बात करें, तो हमें बहुत कम स्माठफोन शाल का मिलते हैं, इसाटफोन के स्टैटिंग प्राइस वैसे तो 6,300 रूपे है, बट इसस्माठफोन को आप 6,000 रूपे से कम कीमत में भाएक कर सकते हैं. इसके लबाब इसी स्मार्टफोन में हमें क्या कुछ फीचर देखना को मिल जाते हैं इसी स्मार्टफोन को आपको बाइक करना चाहिए नहीं करना चाहिए सब कुछ आज की इस वीडियो में आप लोगों को पता चल जाएगा इसलिए वीडियो काफी जदा इंटरस्ट्री होने वाली है अगर आप एक बजट रेंज का स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो ये वीडियो आप एंड तक जरूर से देखें और अगर चैनल पर पहली बराएं तो प्लीज चैनल को सब्स्क्राइब करें लेकिन को जरूर से दमाएं तो ये स्मार्टफोन एक बजट के डिरी गए स्मार्टफोन है जो कि Amazon पर आपको 6300 रुपे में मिल जाएगा इस स्मार्टफोन को आप 5670 रुपे में भी बाइक कर सकते हैं ये इस स्मार्टफोन पर आपको डिस्काउंट भी देखने को मिल जाएगा अगर आपके पास SBA का क्रेडिट कार्ड है तो उस पर 10% का instant डिस्काउंट मिल जाएगा Amazon सेल के दोरान अभी Amazon पर Republic Day सेल चल रही है जिसके दोरान इस स्मार्टफोन पर 10% का instant डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा SBA के क्रेडिट कार्ड पर तो अगर आपके पास SBA का क्रेडिट कार्ड है या फिर आप SBA का क्रेडिट का जुकाड कर सकते हैं इस स्मार्टफोन पर काफी अच्छा डिस्काउंट दिया जा रहा है उसके बाद में इस स्मार्टफोन की कीमत 6 ज़रोपे से भी कम हो जाती है अगर इस स्मार्टफोन की फिचर की बात दिया है तो इसका लोकोड जाइन काफी अच्छा देखने को मिल जाता है पॉली कार्मरेंट पैक दिया गया है बड़ी सी कैमरा हाउसिंग मिल जाती है इसमें हमें एक ही बेरेंट देखने को मिलता है, 2GB RAM के साथ में 32GB स्टोरेज यहां पर दी गई है, तो यहां पर overall इसी smartphone की जो performance रहने वाली है, वो daily usage में online classes हो, या फिर आपका चोटा motto कोई भी काम हो, वो यही smartphone आराम से कर देगा, अगर इसमें gaming की बात की जाए, तो चोटे-मोटे games भी आप इसी smartphone पर खेल पाएंगे, बट heavy gaming इस smartphone पर आप नहीं कर सकते हैं, इसके लबा यह smartphone out of the box हमें Android 11 पर देखने को मिलेगा, और टेकनोर कंपनी का इसमें OS देखने को मिलेगा, इसके लबा बात करें, इस smartphone के cameras की, तो दोस्तो इस smartphone के rear में हमें बड़ी सी camera उसे मिल जाती है, LED light भी दी गई है, जिसमें के हमें 8 अपिसल का primary lens मिल जाता है, और 0.3 में अपिसल का एक depth sensor दिया गया है, इसके लबा इसके front की बात करें, तो यहाँ पर 5000 image की बड़ी battery हमें मिलेगी, जिसके साथ में 10V का charger इसके box में ही दिया जाएगा, इसके लाबा इसके other feature की बात करें, तो यहाँ पर dual SIM, triple card slot, micro USB, 3.5 headphone jack, wireless FM, front LED flashlight, voice changer, rear finger print scanner, and face o log जैसे आपको सभी feature मिल जाते हैं, तो overall phone का look or design काफी अच्छा है, decent type के आपको camera मिल जाते हैं, performance भी आपको ठीक ठाक मिल जाएगी, और इसका जो battery pack up है, वो भी काफी कमाल का देहन को यहाँ पर मिलेगा, तो 60,000 रुपे से कम कीमत में, यह एक best value for money smartphone है, अगर आप कोई budget category का smartphone लेना चाते हैं, तो इस smartphone को आप जरूर से buy कर सकते हैं, इसका link मैंने आपको निचे description में दिया होगा, बाकि क्या आप इस smartphone को buy करने की सोच रहे हैं, या फिर कोई और smartphone इस बजट में देख रहे हैं, तो comment करके जरूर से बताना, बाकि वीडियो चले को यूज़र वीडियो को लाइक कर देना, मैं मिलता हूँ आप सिकोर इसी ने वीडियो में, तब तक लिए take care and good bye.